Hi friends, good morning, सत श्री अकाल, राम राम राम। आशा करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। और माफ़ करिए मैं कल वीडियो नहीं बना पाया, थोड़ा सा तबीयत नहीं ठीक थी। और वैसे भी मैं प्रोफेशनल ब्लॉगर तो अभी हूँ नहीं, जब होऊँगा तो देखा जाएगा, तब लोग मैं बेसब्री से भी इंतज़ार करेंगे। ठीक है, अभी तो आप ही लोगों के लिए करता हूँ और ठीक है, उसमें खुशी मिलती है। खैर आते हैं मुद्दे पे। हमारा टॉपिक कभी पेंडिंग बीच में रह गया था क्योंकि वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता था एसी से रिलेटेड। <clears throat> तो आपको हमने ये तो बता दिया कि आप कैसे पता करें कि एसी में आपकी फ्रेऑन जो है, जो गैस है, वो कम है ज़्यादा है।
कूलिंग आने वाले टाइम में आपकी इफ़ेक्ट तो नहीं होगी, मतलब कुछ भी जो भी प्रॉब्लम्स थी। अब हम आते हैं कि आपने ये सारे सिम्टम्स जो हैं आपने महसूस कर लिए कि हाँ भाई मेरी गैस तो कम हो रही है, मुझे मैकेनिक के पास जाना है। और अब जाना है तो मैकेनिक को आपको बोलना क्या है।
तो जब आपके पास थोड़ा सा नॉलेज देखेगा मैकेनिक, चाहे कोई भी हो कहीं का भी, जब जानता है कि हाँ अगला बंदा थोड़ा नॉलेजेबल है, तो वो थोड़ा सा आपको चीट करने में भी थोड़ा सा एक बार सोचता है, घबराता है। तो मैं यही चाहता हूँ अवेयरनेस कि आप लोग कहीं भी जाएं तो मेरा नाम रोशन करें या आपको कोई चूना ना लगा पाए। खैर ठीक है, बहुत ज़्यादा हो गया अब।
तो ठीक है, अब आते हैं सीधे मुद्दे पे। और जैसा कि मैंने उस दिन आपको बताया ही था, वेंट से आपको पता करना है आपका फ्लो कैसा है कैसा नहीं है, आपको कूलिंग महसूस हो रही है नहीं हो रही है। अब आप मैकेनिक के पास जाएंगे तो <clears throat> एसी की हम आपको ना <clears throat> बेसिक फंडा <clears throat> माफ़ करिए, इसीलिए तबीयत ख़राब थी, गला वाला ख़राब है, मौसम चेंज हो रहा है। एसी के फंक्शन में ना मतलब तीन चीज़ इंपॉर्टेंट, तीन चीज़ क्या, एसी भी ठीक उसी तरह से काम करता है जैसे आपके इंजन काम करते हैं, सक्शन, कंप्रेशन, कंडेंसेशन और इवापोरेशन। ये साइकिल है। खैर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, काम की बात पे आते हैं। अब आपको जाना है उसके पास, पहला बोलना है कि भाई मेरी गैस कम हो गई है, एक काम करो गैस को कलेक्ट करो अपने सिस्टम में। ध्यान दीजिएगा, गैस को कलेक्ट करो अपने सिस्टम में, नाइट्रोजन टेस्ट करो, नाइट्रोजन टेस्ट करने के बाद वैक्यूम करो, और जब वैक्यूम होगा तो वो आधे घंटे होल्ड होना चाहिए। तो उसमें मैनोमीटर होता है, अगर वो ज़ीरो पे है तो ज़ीरो से बढ़ना नहीं चाहिए, मतलब और प्लस में नहीं आना चाहिए, नीडल जहाँ है वहीं रहनी चाहिए। <clears throat> तब आप श्योर हो जाएंगे कि आपके सिस्टम में कोई लीक नहीं है, ठीक है। और उसके बाद गैस चार्ज करवाइए। तो जब तीन चीज़ें आप ध्यान रखेंगे तो आपको वो कभी भी बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। फिर से पहला, गैस रिकलेक्ट कराइए, क्योंकि जो बंदा चार्ज करेगा उसके पास मशीन होती है, वो गैस रिकलेक्ट करेगी। फिर आप नाइट्रोजन टेस्ट कराएं। नाइट्रोजन टेस्ट से क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेशराइज किया जाता है, कहीं से हल्का फुल्का अगर लीक भी होगा तो लीकेज वो तुरंत और ज़्यादा हो जाएगा और वो लीक आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई यहाँ से लीकेज है, क्योंकि प्रेशराइज जब किया जाता है तो ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से नाइट्रोजन वहाँ से लीक होना शुरू हो जाता है, तो आवाज़ जो है ना ऑडिबल हो जाती है, करके आवाज़ आएगी तो लीकेज पता चल जाएगा। फिर वहाँ पे वो जो भी करना होगा, ब्रेजिंग करना होगा, जो करना होगा, सॉकेट डालना होगा, वो मैकेनिक का काम है। लेकिन आप ये चीज़ें जो छोटी छोटी चीज़ें ये याद रहेगा तो आपको अच्छा रहेगा। खैर अब मैं चलता हूँ बोनेट के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ कुछ चीज़ें, और वहाँ से भी कभी-कभी जो है ना गैस की प्रॉब्लम आ जाती है, तो आप घर पे भी बैठ के उसको टेस्ट कर सकते हैं। ओके, चलते हैं बोनेट में। <clears throat> ओके, पहले तो ये देख लें आप, ये है आपका फ्रेऑन का grade R one three four A only लिखा हुआ है, ठीक है। और कोई गैस आप इसके उसमें यूज़ नहीं कर सकते। कंप्रेसर ऑयल का ग्रेड दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें कितनी गैस होनी है देखिए वो भी दिया हुआ है, सब आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ मिलेगी। 780 ग्राम मोर और लेस, करीब करीब साढ़े सात सौ, आठ सौ, आठ सौ ग्राम मान लीजिए, 800 ग्राम गैस लगेगी इसमें, ठीक है। अब ये देखिए, ये है, देखिए जैसा कि नेम सजेस्ट कर रहा है इसका, ध्यान से देखिए, ये एल लिखा हुआ है ना, इसका मतलब है कि ये लो प्रेशर साइड है। और ये देखिए, ये नीचे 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 एक और जगह है, वो एच है, वो हाई प्रेशर, उस पर एच लिखा है तो वो हाई प्रेशर हो गई। एनीवे, आप ये लिखा लिखावट के ऊपर छोड़िए, मैं आपको बड़ा अच्छा तरीका बताता हूँ।
और आप उससे बड़ी अच्छे से चीज़ें समझ जाएँगे। तो इसमें क्या है कि लो प्रेशर जो होता है ना, लो प्रेशर हमेशा मोटा लाइन रहेगा। ये देखिए, लो प्रेशर का लाइन जो है ना हमेशा मोटा रहेगा, तो आप समझ जाएगा कि अच्छा ये लो प्रेशर है। और हाई प्रेशर की लाइन हमेशा पतली रहेगी, तो आप समझ जाइए अच्छा ये हाई प्रेशर है। चलिए ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो अब आप क्या कर सकते हैं ना, आप सोप वाटर ले लें, ये नॉब ऐसे ही बंद रहने दें, क्योंकि गैस अगर फ्रेऑन कभी भी वो तेरी थी लीक हो रही है, गैस गैस मेरी थोड़ा सा मुझे लगा कि लीक हो रही है। एनीवे जो भी हो, क्योंकि मुझे फिसफिसाहट आवाज़ आई, थोड़ी थोड़ी सी मेरी है, मेरी गैस थोड़ी सी लीकेज है यहाँ वॉल्व से, क्योंकि मैंने जब इसको थोड़ा सा घुमाया ना तो मुझे ऐसा लगा कि मेरी गैस थोड़ी सी लीकेज है। एनीवे वो मैं रेक्टिफाई करा लूँगा। यहाँ पे वॉल्व होता है अंदर, वो कट गया होगा। तो बस यही चीज़ें आपको ध्यान देनी। यहाँ पे ना थोड़ा सा सोप वाटर आप डालेंगे ना यहाँ पे, तो बबल्स निकलेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि लीकेज हो रही है। ये लो प्रेशर साइड में ही ऐसा पता चलता है। हाई प्रेशर साइड में अगर लीकेज होगा ना, हाई प्रेशर साइड में वो बहुत तगड़ा लीकेज होगा। वो आप उसको ना मतलब उसको चेक करने की ज़रूरत ही नहीं, वो आपको खुद ब खुद बता देगा कि मैं लीक हो रहा हूँ, क्योंकि वो हाई प्रेशराइज्ड होती है। तो बस तो बस यही छोटी छोटी चीज़ें याद रखिए, खुद मैकेनिक बने और अवेयरनेस पैदा होगी, और आपको कोई भी आपसे ज़बरदस्ती के पैसे नहीं ले सकता कि मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। करते कुछ नहीं है, पैसे लेते हैं ज़्यादा। ठीक है, आप लोग अपना ख्याल रखिए। आज के लिए इतना ही, कल फिर कोई नया टॉपिक पे आएंगे, फिर नया वीडियो बनाएंगे। नमस्कार।